तो नमस्कार दोस्तों, लव एक्स प्रेस में आपका स्वागत है और मैं आज आप को बताऊंगा, कि आप अपने X-PARTNER को फिरसे अपनी जिन्दगी में कैसे वापस ला सकते हैं चुकि एक्स पार्टनर को अपनी जिन्देगी में वापस लाना, लोग सोच लेते हैं कि बहुत टिपकल है, बहुत कठिन है, ऐसा नहीं हो सकता, आप नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपने एक्स पार्टनर को वापस अपनी जिन्देगी में ला सकते हैं बहुत ही सिंपल दरीके से आपको बस करना होगा कुछ थोड़े से काम जो कठिन तो नहीं है लेकिन इतने आसान भी नहीं है लेकिन मैं गैरिंटी लेता हूँ इन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने एक्स पार्टनर को अपनी लाइफ में वापस ले आएंगे पहली बात तो यह है कि सोचिए कि आपका एक्स पार्टनर आपसे तूर क्यों है अगर आपको लगता है कि एक दिन की लडाई जगले में कुछ कहा सुनी हुई कुछ मन मोटा हुआ और आपका एक्स आपको या तो गलत शब्द बोल के या तो गलत एटिटीट देखा कि आपक जिसको जाना था वो उस जाने की प्लानिक आज से नहीं महीनों से करके बैठा हुआ है पस वो थोड़े थोड़े फॉम पे रिसाइकल हो रही थी और क्लेक्टिव मोट पे आ रही थी थोड़ा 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 और एक दिन क्लैश तो अगर आपको लगता है कि एक छोटे से मन मटाओं में, ये काम हुआ है तो नहीं, ये एक्स पार्टनर ने जाने का फैसला तो बहुत पहले कर लिया था, जिस दिन उसने आपको छोड़ा, उस दिन आपने उसका फाइनल कॉल सुना और देखा, ये तो हो गई बात ब्रेकप किया, आ लेकिन अब उसको अपनी जिन्देगी में वापस कैसे लाएं, इसके कुछ सिंपल स्टेप्स में आपको बता रहा हूँ, पहली बात हमेशा अपने अंदर कॉन्पिटेंस रखिए, ये कभी मत सोचिए कि ये काम हो नहीं सकता, क्योंकि जो कभी नहीं हो सकता, वो हमेशा हो होता है, और इसी को कहते हैं, इंपॉसिबल में भी पॉसिबल लगा हूँ, बहुत कढ़िन काम नहीं है, सबसे पहले इस जड़ में जाने की जबवत है, इस कारण को ढूरने की जबवत है, कि आपका एक्स पार्टनर आखिया आपसे दूर हुआ क्यों, क्योंकि जिस परसन है, ना आपकी सुनना चाहता है, ना आपसे मिलना चाहता है, ना आपको देखना चाहता है, और वो पूरी तरीके से अपनी लाइफ से आपको निकाल चुका है, और आपको क्या लगता है, फिर से हम मिन्नते कर लेंगे, पैर पकड़ लेंगे, अपनी गलती मान लेंगे, अ किसी बहाने से चला जाएगा तो काम वो करिए जो forever आपकी मदद करें तो अपने ex को वापस जरूर लाइए लेकिन ऐसे जिससे वो आपको फिर कभी छोड़ के न जाए इसके लिए आप समझेए कि जब आप relationship में नए नए आये तो ललका ललकी कोई भी हो सकता है अगर आप ल entity हुआ करती थी आपके कुछ thought process हुआ करते थे आपका भी कुछ मानना होता था आपका भी एक attitude था ये काम करना है तो करना है नहीं करना है तो नहीं करना है बट relationship में आने के बाद धीमे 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 आप अगले के कदमों में चुपते चले गए अपनी self-respect आपने खतम करा ली आपको कोई फरक नहीं पड़ता कि सामने वाला आपके लिए क्या गलत इमेज बनाता चला जा रहा है और आपको लग रहा है कि अब तो यह मझे कभी छोड़के जाएगा नहीं चोड़के जाएगी तो दोस्त आपने अपनी identity ही होती है जिससे उसने प्यार किया था वो तो कोई और बंदा था या बंदी थी कोई और ललका ललकी आप जो आज हो वो है ही नहीं जिससे उसने प्यार किया था इसलिए उसने आपको डंप किया आपको छोड़के चला लिया अब आपको करना यह है कि पहले तो गिल गिलाना टेक्स्ट पर टेक्स्ट करना एक ब पीछे मत जाईए, बिल्कुल मत जाईए, सारे काम रोपके, उसके पीछे जाना, उसको देखना, मिलना, सुनना, सब्बन, देखिए, जिसको आप और लेडी इंप्रेस कर चुके हैं, उसको दुबारे इंप्रेस करने में कितना वक्त लगना है, पर जो आप से पहले एक बार पॉलसी को करने की बजाए, किसी को अपनी ओर एटरेक्ट करने की बजाए, आप भीग मांगना चालू कर देते हो, गिल गिल आना चालू कर देते हो, आप सही काराल का पता तो लगाते नहीं, तो सही काराल का पता लगाने का सबसे बढ़िया तरीका है, कि सबसे पहले सारे contact close कर दीजे, no contact zone पे बनाईए, no contact rule को अपनाईए और किसी तरीके का call text message करना बंद कर दीजे, पूरी तरीके से, दूसरी चीज, आप हमेशा उसके सामने एक हेर स्टाइल पे जाते हैं, आप एक ही जैसे कपड़े पहनते हैं, आप एक ही जैसे जूते पहनते हैं, भोलने में आपकी कोई quality नहीं रह गई है, जो मन में आया भोल दिया, तो आपको अपने आप पे काम करना है, पहला step यह है, कि no contact, दूसरा step यह है, कि आपको अपने आपको change करना है, वो change कैसे करना है, है, suppose करिए कि जो कपड़े आप हमिशा उसके सामने पहनते थे, उन कपड़ों को उठा के एक कोने पर रखती है, वो कपड़े आपको पहनने ही नहीं है, अब आपको ने कपड़े पहनने है, या वो कपड़े पहनने जो उसने कभी देखे ना, अभी मैं आपका contact फिर से उस जाता था उसके सामने, अब मैं स्कोर्ट को ही साइड कर दूगा, मैं टीशल्ड पहनूँगा, मैं शल्ड पहनूँगा, मैं कुछ भी ऐसा लूग बनाऊंगा, जिसको उसने देखा ना हो, अपनी एरिश्टाइल चेंजी करिए, अपने लुक्स पे ध्यान रखिए, उसको ब लेगे, यह आपके फ्रेंट्स खुद अपने आप बोल देंगे, यह उसको अपने आप पता लगी जाएगा, आप सुचोंगे लोग अब उसको तो कौन बतानी जाएगा, ऐसा नहीं होता मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरी भाई, मेरी बहें, ऐसा नहीं होता, सब कोई एक फ्रेंड रखे लिया आपकी एक्तिविटी य्या आपके स्टेटस पता चला वो छोड़के गया आपने sad status लगाना चालू कर दिए मादम मनाना चालू कर दिया रूणा गिलगड आना चालू कर दिया friend circle friend zone में बात करना चालूं कर दी यार वो तो मेरे को दोका दे गई, यार वो तो मेरे को दोका दे गया, सब कुछ बंद अपने ऊपर काम करिए, अपनी personality, अपने looks पे काम करिए, जो लोग जिम नहीं जाते थे वो जिम जाये, एकसर साइज करें, ये ऐसे काम है, जिनको करने पे आपक कोई फरक नहीं पड़ता तो यकीन मानिए वो आपके बारे में जानने की कोशिश करेगा और जब उसको ये पता चलेगा कि आप पहले से बिल्कुल बदल चुके हूँ और जिसको इसने छोड़ा था वो तो आप होई दे आप तो एक नई परसनाल्टी ही और जब आप नई परसनाल्टी बन जाओगे ना तो खुद आपके पास आजाएगा लेकिन जब वो आपके पास आएगा तो आपको यह नहीं अरे अरे तो मैंने तुम्हारे लिए किया था मैं तो तुम्हीं को दिखाने के लिए कर रहा था मैं तो तुम कुछ लाए फिर से घुटने पर मत चले जाना अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को फिर से मत गिरा लेना के ओंब अन्याया क一फ करें कोई कहीं मिल जए और इस काम को करने में दो स्वांस नहीं आईगी या एक्स वापस नहीं आएगा तो याद रखीए कि दुण्या में सब को ही जुपता है जुआने वाला होना लेकिन अब जुठाने के लिए कुछ तो आप को करना पढे आप अपने कामों से उसको जुकाईए ना कि लडाई जगड़ा करके कि नहीं मैं तो उसको गाना बना है ना ठुकरा के मेरा प्यार अप इंतकाम देखेगी इसनललू जप्पु वाली बातें मत करें हकीकत में आईए और आपको करना से पिये है कि सबसे पहले सारे कॉंटेक्ट बंद कर दें सारे कॉंटेक्ट बंद कर देने के बाद अपनी परस्नाल्टी पे काम करना है अपने लुक्स पे काम करना है अपने एटिटूट पे काम करना है और अपनी परस्नाल्टी में वो निकार लाना है कि हाँ तेरे होने ना होने से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता जिसे न आप ये काम कर लोगे विदिन बन मंथ आपको positive results मिलना चालो गोज़े और जैसे ही आपको positive results मिले तो आप अपना attitude वही रखिएगा उसको ये मत देखाएगा ये मैंने तेरे लिए किया या तुमारे लिए किया ये तो मैंने अपने लिए किया और अब मुझे ऐसी चीज़ों की ज़रुवत नहीं मेरे पास टाइम नहीं है मैं अलग बिजी हूँ अगर कोई मिल भी जाए casual meeting भी हो जाए या कोई आप से हाल चाल पुछे तो बस आप भी हाल चाल हाए hello का जवाब हाए hello से देखे side अभी अपने partner की बुराई मत करिए चाहे वो X हो या current का partner हो क्योंकि current का partner भी शायद खुदा ना करे भगवान ना करे लेकिन कल को जाके X बने गहा memories हमेशा subconscious mind पे रहती है यादे हमेशा दिल पे रहती है आप भी आँख बंद करते वक्त भी आँख जब भी खाली होते होगे फिलाल तो आप तो उसके पीछे ही पड़े हो ऐसे शो करिए थोड़ा सा मुझके लिए लेकिन कर लेंगे आप लोग इसलिए उसको फरक नहीं पड़ता है जब ज़से आपको फरक पड़ना बंद हो जाएगा और आप अपने उपर काम कर लोगे आपका X जितना शिद्धी हो तो गैरंटी मैं लेता हूँ, वापस आएगा आपके पास फिर से, चलिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जो जरुवत मन्द हों तक ये इस वीडियो को पहुंचाईए, ख्यार लखिएगा अपना कमेंट्स बॉक्स में, अगर आप किसी पर तब तक के लिए नमस्कार,